Hello guys, welcome to food in. तो आज हम आए हैं अनदर वीडियो के साथ। जी हाँ, मैंने आपको पहले ही बताया था कि हमारी कुछ चीज़ें रह गई है यहाँ पे, तो लेकिन आज हम उसे कवर करने आए हैं जो इनकी मेन चीज़ थी दाल बाटी चूरमा। जी हाँ, rajasthani thali. तो चलिए सीधा अंदर चलते हैं, क्योंकि बाहर का लोकेशन तो मैं आपको फर्स्ट वीडियो में दिखा दिया था और मैं आई बटन में ऊपर दे दूंगा इसका लिंक फर्स्ट वीडियो का, और इसमें डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। तो चलिए सीधा अंदर चलते हैं और अपनी थाली ऑर्डर करते हैं। चलिए तो आइए बैठते हैं और फिर अपनी थाली ऑर्डर करते हैं यहाँ पे। तो ये हमारी सीटिंग एरिया होगा, तो यहाँ पे हम बैठ जाते हैं। चलिए तो चलिए दे देते हैं भाई को अपना ऑर्डर। तो हमारा ऑर्डर लेके आओ यार जल्दी से, ठीक है ना।
हाँ सर, बस दो मिनट।
तो क्या लेके आ रहे हो हमारे लिए?
दाल बाटी गट्टे की सब्जी।
ओके ठीक है। तो कितना टाइम लगेगा आने में?
चूरमा नहीं आएगा? चूरमा नहीं आएगा उसमें? आएगा सर,
तो कितना टाइम लगेगा आने के लिए?
पाँच मिनट लगेगा सर।
चलिए चलिए वेट करते हैं पाँच मिनट, तब तक हम दाल बाटी चूरमा विद गट्टी की सब्जी, इसका प्राइस है फोर हंड्रेड टेन रुपीज़। अगर आप rajasthani thali खाओगे तो ये है rajasthani thali, इसका प्राइस है फाइव सिक्स नाइन, जिसमें आपको ये सब चीज़ तो मिलेगी, यानी कि ये चूरमा, बाटी और ठीक है ना दाल और गट्टी की सब्ज़ी तो मिलेगी, साथ में इनमें और चीज़ जैसे कुछ स्वीट्स वगैरह भी मिल जाएगी, ठीक है ना। क्या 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 मिलेगा इसमें और थाली में क्या क्या मिलेगा, क्या क्या फ़र्क है इसमें दाल बाटी चूरमा विद गट्टे की सब्ज़ी में और rajasthani thali में?
राजस्थानी में सर आपको प्रॉपर प्लेट आ जाएगा, मतलब उसमें दाल बाटी चूरमा, गट्टे की सब्जी, गट्टा पुलाव, पापड़, मिर्ची वड़ा, छाछ, गुलाब जामुन, रबड़ी आ जाएगा सर उसमें।
अच्छा ओके। और इसमें बस ये आएगा हमारा चूरमा गट्टी, ठीक है, ये फ़र्क है बस इसमें।
इसमें दाल बाटी चूरमा विद गट्टे की सब्जी आएगा सर।
तो हमारे लिए तो ये हैवी हो जाएगी थाली, तो हमने फिर यही ऑर्डर किया है इसका। तो ठीक है, ये आ गई हमारी थाली, rajasthani thali ये, ठीक है। अभी तो सबसे पहले आ गई हमारी, ठीक है ना, ये आ गई हमारी बाटी।
बाटी।
वही वाह। तो इसके अंदर कुछ भरा होता है बाटी के या खाली होती है?
नहीं नहीं, खाली होता है सर।
अच्छा ठीक है ना। ये हमारा देसी घी है, अब इसके ऊपर डाला जाएगा भाई वाह।
ज़्यादा डाल देगा ना और और बढ़ा देगा ना तो
तो ये हमारा देसी घी डल गया है इस पर। तो ये आ गई हमारी गट्टे की सब्जी, ठीक है ना। और ये आ गई हमारी दाल, वही वाह, ये देखो। और ये आ गई हमारी दूसरी दाल, ठीक है। ये आ गया हमारा चूरमा, दाल बाटी विद चूरमा, ये आ गया हमारा चूरमा।
चूरमा,
और ये आ गई हमारी ऑनियन सैलेड, और साथ में ये गार्लिक चटनी।
गार्लिक चटनी,
और ये हमारा अचार, आम का अचार। तो ये लग गई हमारी थाली, ये आप देख सकते हैं। तो ये आ गई हमारी rajasthani thali जी, दाल बाटी चूरमा विद गट्टे की सब्जी, ये आप देख सकते हैं।
शॉप है, शॉप के हिसाब से
तो ये हमारी बाटी है और ये देसी घी से बिल्कुल भीगी हुई है, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसे हाथों से तोड़ लेते हैं,
ठंडा चाहिए तो मैं पूरा चिल्ड का इतना दे सकता। आप बोला बर्फ बोला था, मैं बोला बर्फ का सामान दिया, मैं बर्फ
इसे भी तोड़ लेते हैं।
उसमें डाल के दे
काफ़ी सॉफ्ट है ये बाटी, ठीक है ना।
डबल डबल करके मेरा
और इसके ऊपर अब डाली जाएगी दाल
वो बॉक्स वाला मेरा पास
और इसे अब खाया जाएगा।
कस्टमर को कोई कस्टमर आज तक दिया सबके लिए मेरे पास उतना बड़ा नहीं वो बर्तन वाला
गाइस दाल की बात करूँ ना,
तो मैं देने के लिए क्या आपके लिए उतना नहीं।
एक नंबर दाल है। बाटी काफ़ी सॉफ्ट है, अच्छी है, देसी घी डला हुआ ऊपर तो और अच्छा टेस्ट लग रहा है इसका। तो चलिए बात करते हैं इसकी गट्टे की सब्जी जो बेसन की बनती है।
पूरा चिल्ड ही रहेगा, फ्रिज के अंदर डाल दूंगा,
बेसन के गट्टे होते हैं ये जो बनती है, और ये कढ़ी की तरह बनाई जाती है राजस्थान में। तो चलिए खाते हैं और खा के आपको बताते हैं कैसा है।
वही आप दस पीस चाहिए पंद्रह पीस चाहिए तुरंत बोल देगा तुरंत दे दूंगा।
गाइस गट्टे की सब्जी की बात करूँ, अगर आपने नॉर्थ वालों को तो <clears throat> और पंजाबियों को तो समझ में आ जाएगा ये, उन्होंने कढ़ी खाई होगी ना, जो बेसन की पकौड़ी की कढ़ी होती है, बस इसमें गट्टे डले हुए हैं, बेसन के गट्टे, जो बेसन के गट्टे बनते हैं वो डले हुए हैं पकौड़ी की जगह, बाकी कढ़ी होती है बेसिकली। और ये टेस्ट भी कढ़ी जैसा ही लग रहा है इसका, काफ़ी टेस्टी है, थोड़ा यूनिक है।
छोटा वाला बता दो,
साथ में बात करते हैं इसकी चूरमा की, जो इसका चूरमा होता है ये भी बाटी का बनता है। बाटी को ऐसे सख्त बनाने के बाद चूरा किया जाता है उसको, चूरा करने के बाद उसमें देसी घी, ड्राई फ्रूट और कुछ या तो आप गुड़ का पाउडर डाल सकते हैं इसमें या चीनी डाल सकते हैं, तो वैसे बनता है ये। तो चलिए इसे भी टेस्ट कर लेते हैं।
नहीं सर नील का है, पानी नहीं होता, दस दस रुपए
गाइस मीठा मुझे बहुत पसंद है, तो सबसे अच्छा मुझे ये लगा है, क्योंकि एक तो देसी घी का है ये और इतना सॉफ्ट है कि मज़ा आ गया इसे खा के।
देता हूँ।
ये चार सौ दस रुपये की थाली है, वर्थ it है, क्योंकि अगर आप अलग स्टेट में कुछ खाने के लिए जाते हो तो वहाँ पे थोड़ा महंगा पड़ता है, पर लेकिन ये वर्थ it है।
जितना चाहिए वो
आप देख सकते हैं इतना सारा सामान इनके साथ मिला है और टेस्ट लाजवाब है इसका एकदम, मतलब आपको ये नहीं लगेगा कि हाँ हमारे पैसे वेस्ट गए। तो चलिए मैं इसे ख़त्म कर देता हूँ। और तो गाइज़ हमारी दाल बाटी तो ख़त्म हो गई है। अब बात आती है इसके रिव्यू की। अगर मैं रिव्यू की बात करूँ तो मैं इसे पाँच में से पाँच दूंगा, क्योंकि मुझे मुझे तो खाने में बड़ा मज़ा आया इसे। आप देख सकते हो पूरी प्लेट मैंने चाट के साफ कर दी है, मतलब कुछ भी नहीं छोड़ा है इसमें। तो सबसे ज़्यादा जो इसका टेस्टी और डिलीशियस था वो लगा मुझे चूरमा। जी हाँ, बाटी का जो चूरमा था वो लाजवाब था। तो वर्थ it है। चार सौ दस रुपये की ये थाली पड़ी मुझे। अगर आपको खाना है तो कंप्लीट डिटेल मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसके कि कहाँ पे ये पड़ेगा, कैसे आपको आना है लोकेशन के साथ। तो आप एक बार विजिट कीजिए, आपको ज़रूर मज़ा आएगा और आपके पैसे वेस्ट नहीं जाएंगे। Thank you guys.